नमस्कार दोस्तों, नॉलेज फॉर क्यूरियस में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम डिस्कस करेंगे Dream Children : A Reverie. ये रेवरी होता है, रिवरी नहीं होता। पहले मैं भी इसको रिवरी या रेवड़ी बोलता था, बट जब मैंने गूगल पे चेक किया तो ये समझ में आया कि रेवरी है। तो मैं इस वीडियो में जो भी चीज़ें बोलूँगा वो सब चेक्ड हैं, गूगल अप्रूव्ड हैं, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखना क्योंकि आपको काफ़ी ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो अलग-अलग बुक्स में रॉन्ग दी हुई है। इसको हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं, वर्ड टू वर्ड। मैं पहले ही बता रहा हूँ ये कोई समरी नहीं है। नॉलेज फॉर क्यूरियस समरी में बिलीव नहीं करता, समरी काम चलाऊ होती है। मैं आपको वर्ड टू वर्ड बताऊंगा ताकि अगर आपका अनसीन पैसेज हो, कहीं से भी आए तो आप उसको सॉल्व कर पाओ और क्वेश्चन आंसर्स आपके लिए बहुत सिंपल हो जाए। तो आइए शुरू करते हैं इसको वर्ड टू वर्ड पढ़ना। उससे पहले हम बात करेंगे आखिर ये लिखा किसने है, पता तो हो कि आखिर किसकी मेहनत की वजह से हमें इतना शानदार चैप्टर मिल रहा है जिसका नाम है Dream Children : A Reverie. मैं आगे आपको बताऊंगा टाइटल के बारे में। पहले बात कर लेते हैं राइटर। राइटर का नाम है Charles Lamb. ये उनका एज है, 1775 में जन्म हुआ, 1834 में उनकी डेथ हुई। English एसेइस्ट है। English का मतलब ये नहीं कि अंग्रेजी में लिखते हैं, English का मतलब इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। जैसे ब्रिटिश होता है ना, ऐसे English होता है। English मतलब अंग्रेज जो कि ब्रिटेन से बिलोंग करते हो। कवि भी हैं, ऐसे भी लिखते हैं और एंटीक्वेरियन, इनको जानकारी है काफी एंटीक चीजों की भी। इनको मोस्ट वैल्यूएबल फिगर माना जाता है English लिटरेचर में, इनके ही बायोग्राफर के द्वारा, जिसका नाम है ईवी लुकास। ईवी लुकास भी बहुत फेमस राइटर है एक्चुअली। अगर आप लिटरेचर कभी डीपली पढ़ोगे तो आपको जानने को मिलेगा ईवी लुकास के बारे में, या काफी आपने चैप्टर पढ़े हुए होंगे इनके। इनको प्रिंस ऑफ English एसेज भी कहा जाता है। लैम्ब ने बहुत ही दुख भरी जिंदगी देखी है, बहुत बहुत दुख। आप आगे देखोगे ऐसे में इतना दुख, इतना दुख कि आपका भी दिल पिघल जाएगा, इतना आपको दुख मिलेगा। इन्होंने सिर्फ 14 साल की उम्र में पढ़ाई छोड़ दी थी और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में काम किया। नाम याद आया कुछ? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया, हम भी इंडिया में रहते हैं, यानी उस कंपनी में जिसने हम पे राज किया था। और he has spent his 20 years in India. इन 25 साल इनकी जो जिंदगी के हैं वो इन्होंने हिंदुस्तान में बिताए हैं। He still remembered for his autobiographical essays. इनको याद रखते हैं हम ऑटोबायोग्राफिकल एसेज की वजह से, जिसमें ये अपनी जिंदगी के दुख को बयां करते हैं, which contains pathetic, uh, pathetic aspects, मतलब दुख भरे जो पहलू है वो आपको इस ऐसे में और इनके बाकी सारे ऐसे में मिलता है। एक इनको आपका फ्रस्ट्रेशन देखने को मिलेगा इस ऐसे में, पर्टिकुलर एक फ्रस्ट्रेशन है कि यार शादी नहीं कर पाया। जैसे पत्रकार पोपटलाल है ना तारक मेहता में, दुख है कि शादी नहीं कर पाया, ऐसे इनका भी जो जिंदगी में शादी नहीं कर पाने का दुख, 7 साल जिससे प्यार करते थे, जिस लड़की से, एन सिमोन से, तो 7 साल के इश्क के बाद, 7 साल की कोशिशों के बाद भी आखिर उससे शादी नहीं हो पाई। मतलब जिंदगी में जो प्यार है वो इनका अधूरा रह गया। तो ये जो अधूरा प्यार है, अधूरा जीवन है और बाकी के जो दुख हैं, बिछड़ना है, वो सब आप इस ऐसे में देखोगे। मैं शॉर्ट में आपको पहले बता देता हूँ, इसकी हिंट दे देता हूँ चैप्टर के टाइटल के साथ। तो पहले देख लो चैप्टर का टाइटल। ड्रीम का मतलब होता है सपना, चिल्ड्रन मतलब बच्चे।
A Reverie क्यों बोला है इसको अ रेवरी? तो रेवरी का मतलब होता है दिन में देखा गया सपना, दिवा स्वप्न। बेसिकली ख्याली पुलाव, जैसे बोलते हैं ना ख्याली पुलाव, तो ये ख्याली पुलाव है बेसिकली रेवरी। तो ये ख्याली पुलाव पकाएंगे कुछ। अब वो ख्याली पुलाव क्या होंगे, वो बच्चे इनके इमेजिनरी होंगे, ये मैं आगे आपको बताऊंगा। वैसे मैं इसको हाइड करना चाहता था बट टाइटल क्लियर है तो हाइड करना काफ़ी मुश्किल है। देखो बैकग्राउंड बताऊं तो Charles Lamb बहुत अनहैप्पी है, बहुत दुखी है बंदा। इनके अपने बड़े भाई को उन्होंने खो दिया जिसका नाम जॉन लाम था। इनकी प्यारी सी दादी माँ थी मैरी फील्ड, उनको इन्होंने खो दिया। मृत्यु नाम ध्रुव सत्या, मौत तो सबकी होनी है, इन लोग की भी मौत हुई पर बहुत जल्दी हो गई। दादी की भी डेथ चलो नॉर्मल एज में थी, भाई की डेथ बहुत जल्दी हो गई, जवानी में ही डेथ हो गई उसकी। ये अपने छुट्टियां बिताया करते थे दादी के घर पे। बाद में इनको प्यार हुआ, ज़िंदगी में प्यार आया, एन सिमोन्स नाम की लड़की से प्यार हुआ। सात साल उसके पीछे पड़े रहे कि मानेगी मानेगी, पर नहीं मानी और उसने किसी और से शादी कर ली। एक सिल्वर स्मिथ था, मतलब वो था ना, एक नॉर्मल सा कारीगर मान सकते हो, जो लोहे चांदी सोने इन सब का काम करता था, पर वो ज़्यादा बहुत ऊपर नहीं था, इंटेलेक्चुअल तो बिल्कुल भी नहीं था, पर पता नहीं क्यों उसको सेफ ऑप्शन लगा और बारडम से उसने शादी कर ली। इतना ही नहीं, एक बार ये लोग जब अपने घर पे थे Charles Lamb, तब क्या हुआ था, इन, इसकी बहन है ना सब्जी काट रही थी, माँ किचन में थी, Charles Lamb भी बैठे हुए थे, कुछ पढ़ रहे होंगे, तो अचानक से इसकी बहन को पागलपन का दौरा पड़ा। इसने चाकू लिया, किचन में गई और माँ के पेट में चाकू घुसा दिया। Charles Lamb के सामने उनकी बहन मैरी ने चाकू से गोद गोद के उनकी माँ को मारा था, जिसके बाद चा-, इसको पागल खाने में डाला गया। और Charles Lamb ने जितने भी सेविंग्स वगैरह थी, जितने भी पहचान थी, उन सबको लगा के परमिशन लेके उस मैरी फील्ड को अपने घर में लेके गए थे कि मैं इसका ध्यान रखूंगा अपनी बहन का। मतलब वो बहन, सगी बहन जो सगी माँ की कातिल है, उसको बचाया था इन्होंने, उसको अपने पास रखा था। इनकी जो पूरी ज़िंदगी है वो उस पागल बहन का ध्यान रखने में ही बीत गई। और एक और चीज़ आपको बताऊं, खुद ये डिप्रेशन में जा चुके हैं। भाई डिप्रेशन में बंदा जाएगा ना जिसकी माँ की डेथ उसके सामने हुई हो, बंदे ने गरीबी देखी हो, जिसकी बहन पागल हो, जिसका बड़ा भाई की डेथ हो गई हो, दादी भी छोड़ के चली गई हो, और बचपन में ही सब कुछ छूट गया, पिता भी नहीं थे, तो इतना को डिप्रेशन में थे कि खुद इनकी ज़िंदगी के छः हफ्ते ये बिता चुके हैं मेंटल असाइलम में, मतलब पागल खाने में, इलाज के चक्कर में। तो बहुत ज़्यादा दुख भरी ज़िंदगी है। शुरू करते हैं। देखो, children love to listen the stories about their elders. तो बच्चे हैं जो, बच्चों को हमेशा इंटरेस्ट होता है कि बड़ों की कहानी सुनी जाए। When they were children, जब बड़े बच्चे थे तो उनकी कहानी से आप लोग भी करते होंगे ना, पापा से पूछते होंगे, पापा बताओ आपके ज़माने में आप टाइम पास कैसे करते थे जब पबजी नहीं था, टिकटॉक नहीं था, व्हाट्सएप नहीं था। पापा बताते हैं फिर कि हम पहिया घुमाते थे, नानी के घर पे जाते थे, पोहे खाते थे, सतौलिया खेलते थे। तो वो अपने बचपन का बताते हैं। To stretch their imagination of the conception of a traditionally great uncle and grand grandam whom they never saw. तो अभी यहाँ हम जिन बच्चों की बात कर रहे हैं वो हैं जॉन, मैं जे लिख रहा हूँ जॉन के लिए, जॉन और एलिस। अब जॉन से आपको कुछ याद आया होगा, जॉन इनके बड़े भाई का भी नाम है और इस इमेजिन किए हुए बच्चे का भी नाम है। एलिस इनकी इमेजिन की हुई बच्ची। इन दोनों बच्चों को चिल्ड्रन बोला गया है यहाँ पे। तो ये दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं, जिद कर रहे हैं अपने पिता से, हर बच्चे की तरह, क्योंकि उनको इंटरेस्ट क्या होता है हर बच्चों को कि है ना हमारे जो ग्रेट अंकल हैं, हमारे चाचा, हमारी दादी, परदादी, इनके बारे में कैसा सुनाया जाए जिनको हम नहीं जानते। It was in this spirit that my, my little ones crept about me the other evening to hear about their grand, great grandmother Field, who lived in a great house in Norfolk. तो यही स्पिरिट, इसी फीलिंग के साथ जो मेरे लिटिल वंस हैं, मतलब मेरे जो दो बच्चे हैं जॉन और एलिस, वो दोनों मेरे आसपास आ गए, मुझसे लिपट गए और कहते हैं मुझे कहानी सुनाओ। तो फिर उसके बारे में, कहानी किसके बारे में, ग्रेट ग्रैंड मदर। अब ये समझ जाओ, ग्रेट मतलब होता है परदादी के लिए बोलते हैं जब हम ग्रेट ग्रैंड मदर यानी बच्चों की परदादी। बच्चों की परदादी कौन हुई? पिता की दादी, यानी Charles Lamb की दादी की हम कहानी सुन रहे हैं। Charles Lamb की दादी जिनका सरनेम था या नाम था Field, who lived in a great house in Norfolk. अब ये वैसे ग्रेट ग्रैंड मदर जो बोला ना इन्होंने, अब वैसे ये दादी भी हो सकता है, नानी भी हो सकता है, क्योंकि देखो फील्ड सरनेम है और लाम्ब सरनेम है, तो हो सकता है ये नानी के किस्सा सुना रहे हो, ठीक है। लेकिन आपको ग्रेट ग्रैंड मदर लिखना है, क्योंकि आप देखोगे तो अंग्रेजों के इतना नहीं चलता दादी नानी, वो सबको अंकल, चाचा है तो अंकल, ताऊ है तो अंकल, मामा है तो अंकल ना, बुआ है तो आंटी, चाची है तो भी आंटी, पड़ोसन है तो भी आंटी, मासी है तो भी आंटी। तो आपको चाहे आप किसी भी क्लास में हो, चाहे आप ट्वेल्थ mpboard में हो या लिटरेचर पढ़ रहे हो, आप B A, M A, honours, कुछ भी आप कर रहे हो, आप सिंपल ग्रेट ग्रैंड मदर लिखना। पर याद रखना ये नानी है, क्योंकि देखो सरनेम अलग है, दादी का और आपका सरनेम कभी अलग नहीं हो सकता, नानी का और आपका सरनेम अलग हो सकता है। तो ग्रेट ग्रैंड मदर जो फील्ड है वो एक बहुत बड़े घर में रहती थी नॉरफॉल्क में। अब यहाँ ध्यान से देखना एक चीज जो बहुत कम आपको मिलेगी किसी भी बुक में, a hundred times bigger than that in which they and papa lived. ये दे भी चिल्ड्रन है, इसका मतलब जिस कमरे में बैठकर या जिस घर में बैठकर Charles Lamb, ये Charles Lamb और उनके दो बच्चे कहानी को सुन रहे हैं, रहते हैं, इस घर से ये घर सौ गुना बड़ा है। समझो ये दे एंड पापा का मतलब है ये घर जिस घर में हम कहानी सुन रहे हैं, जिस घर में Charles Lamb अभी हैं और उनके दो बच्चे जॉन और एलिस बैठे हुए हैं, इस घर से करीब करीब सौ गुना बड़ा घर ये है जहां पर हमारी परदादी यानी इन बच्चों की परदादी ग्रेट ग्रैंड मदर फील्ड रहती थी। ठीक है, which had been the scene, so at least it was generally believed in the part of the country, of the tragic incidents which they had lately become familiar with from the ballad of the chil-, children in the wood. अब यहाँ देखो इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, इस घर के बारे में एक अफवाह थी। जैसे मेरे ख्याल से आपके भी आसपास पक्का ऐसा कोई घर होगा या कब्रिस्तान होगा या पेड़ होगा जिसके बारे में कहानी होगी कि यहाँ पर एक भूत था, यहाँ पर कोई गया, यहाँ से चीखने की आवाज़ आती है। मेरी कॉलोनी में तो है एक घर है जो करीब करीब चालीस पचास साल से बंद है, तो हम लोग उसको भूत बंगला बोलते हैं। हालांकि वहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं, पर हम लोग बोलते हैं भूत बंगला मस्ती में। ऐसे कब्रिस्तान के बारे में कहा जाता है कि यहाँ पे स्टोरी है। ऐसे इस घर के बारे में एक कहानी थी, वो कहानी थी ballad of children in the wood की। इस घर के बारे में कहानी ये थी कि देखो क्या हुआ था, इस घर में दो बच्चे थे नन्हे से, उनके पिता ने ना प्रॉपर्टी छोड़ी दो बच्चों के लिए, पिता की डेथ हो गई थी, तो उनके चाचा ने दो गुंडों को हायर किया और बोला कि जाओ इन दो बच्चों को जंगल में छोड़ दो। अब वो जो दो गुंडे गए ना, उनमें से एक का दिल पिघल गया, तो उस बंदे ने दो बच्चों को मारने की बजाय अपने साथी गुंडे को मार दिया और दो बच्चों को जंगल में छोड़ के वापस आ गया कि मैंने बच्चों को मार दिया। अब दो बच्चों को उसने तो ये इंटेंशन से छोड़ा कि बच्चे जिंदा बचेंगे, पर वो दो बच्चों के भाग्य पर उसने छोड़ दिया और बाद में दो बच्चे भी मर गए। फिर जब वो मर गए तो उनकी डेड बॉडी को, अ, रॉबिन रेड ब्रेस्ट नाम का एक बर्ड होता है, आगे जब आप ओड टू ऑटम पढ़ोगे तो मैं आपको और अच्छे से दिखाऊंगा उसकी इमेज। रॉबिन रेड ब्रेस्ट नाम का बर्ड होता है जिसका जो, अ, चेस्ट है, ब्रेस्ट है, मतलब वो रेड होता है, इसलिए उसको बोलते हैं रेड ब्रेस्ट। जैसे हिंदुस्तान में नीलकंठ होता है ना, वैसे फॉरेन कंट्रीज में रॉबिन रेड ब्रेस्ट होता है। तो उसने ढक दिया था इनकी डेड बॉडीज को। तो ये जो पूरी कहानी मैंने अभी आपको बताई, ये एक चिमनी के ऊपर गड़ी हुई थी, कार्व थी, ऐसे इमेजेस बनी हुई थी। तो अब सब लोग बिलीव करने लगे थे कि इसी घर की ये कहानी है, इसी घर में दो बच्चों की आत्मा भटकती होगी। अब आत्मा भटकती है ये आगे मैं आपको प्रूफ दूंगा, आगे मिलेगा आपको। So certain it is that the whole story of the children and their cruel uncle was to be seen fairly carved out in, uh, in wood upon the chimney piece of the great wall. तो ये बड़ी सी दीवार के चिमनी पीस पे पूरी कहानी को गढ़ा हुआ है, कार्व की हुई है। Down to the robin redbreast. इसलिए डाउन का मतलब क्या है कि ये पूरी कहानी रॉबिन रेड ब्रेस्ट से लेकर, मतलब अंकल से लेकर कि अंकल ने दो बच्चों को कैसे मरवाने की कोशिश की, कैसे वो बच्चों की डेथ हुई और रॉबिन रेड ब्रेस्ट नाम के पक्षियों ने पत्तियों से उन डेड बॉडी को ढक दिया। बहुत जगह आपको ये बोला जाएगा कि रॉबिन रेड ब्रेस्ट मालकिन का नाम है, तो याद रखना वो मालकिन नहीं है, वो कहानी ऐसी है। Till a foolish rich person pulled it down to set up marble, one of modern invention in its stead. अब एक बंदे ने, एक बंदा मतलब इसी के घर के मालिक ने क्या किया, इसको उखाड़ दिया कि बेकार लग रही है स्टोरी, नेगेटिव है, तो इसको उखड़वा के पुल डाउन मतलब उसको उखाड़ के यहाँ मार्बल लगवा दिया, जो कि फैशन में था। वो मार्बल पे कुछ छपा हुआ नहीं था, बहुत प्लेन सा मार्बल, कोई स्टोरी नहीं थी उसके ऊपर, with no story upon it. Here Alice put out one of her mother's look too tender to be called upbraiding. तो इस कहानी को सुनते ही जो ये जो एलिस है इमेजिन्ड, इस बच्चे ने अपनी माँ जैसा लुक बनाया। अब आप सोचोगे एक मिनट, शादी हुई नहीं तो माँ इसकी कैसे? तो देखो यार इमेजिनरी है, तो Charles Lamb ऐसा इमेजिन कर रहा है कि मेरी एन सिमोन से शादी हो गई और मेरी शादी हुई एन सिमोन्स के बाद, उसके बाद मेरे दो बच्चे हुए जॉन और एलिस। तो इमेजिन की हुई एलिस जो है वो अपनी माँ जो उसकी, अ, जिससे ये प्यार करता था, बिलव्ड जो उसकी है, एन सिमोन्स जैसा मुंह बना देती है, लुक्स बनाती है और बहुत टेंडर है, मतलब बहुत प्यार करती है, मतलब बहुत प्यार वाला वो बनाती है ना, क्यूट सा एकदम चेहरा, तो डांटने का भी मन नहीं करता।
Then I went on to say how religious and how uh, good their great grandmother Field was, how beloved and respected by everybody, though she was not indeed the mistress of this house, of this great house, but had only charge of it, and yet in some respects she might be said to be the mistress of it too. अब होता क्या है, वो आगे बताने लगे कि दादी तुम्हारी कितनी अच्छी थी, जो परदादी है तुम्हारी वो इतनी अच्छी थी, सब उसको रिस्पेक्ट करते थे, सब बहुत प्यार करते थे दादी को। हालांकि वो इतने बड़े घर की मालकिन तो थी नहीं, औकात हमारी थी नहीं इतना बड़ा घर लेने की, लेकिन उसके पास चार्ज था कि आप इस घर का ध्यान रखोगे। तो वो और वो इतना अच्छे से ध्यान रखती थी कि उसको आप मालकिन भी बोल सकते हो, किसी को यकीन ही नहीं होगा कि ना ये इसकी मालकिन नहीं है। जैसे आपने बाहुबली वन अगर देखी हो, उसमें होता है ना कटप्पा एक को हरा देता है अफगान को, तो अफगान को यकीन नहीं होता कटप्पा एक दास है, इतना पावरफुल आदमी दास, ऐसे इतना ध्यान रखने वाली, इतनी इज्जत पाने वाली, इतनी रिलीजियस औरत एक केयर टेकर है, मालकिन नहीं है, ये बात सुन के यकीन नहीं होता। तभी वो कहते हैं कि मालकिन भी आप कह सकते हो उसको। Committed to her by the owner who preferred living in a newer and more fashionable mansion which he had purchased somewhere in the adjoining country. तो बगल की ही कंट्री में कहीं पे उसने एक नया फैशनेबल घर लिया हुआ था मालिक ने, और इसको दे के गया था दादी को कि आप ध्यान रखोगे घर का। But still she lived in it a manner as if it had been her own and kept up the dignity of her house in a sort while she lived, which afterwards came to decay and was nearly pulled down. अब उसने घर का बहुत ध्यान रखा जैसे उसका घर हो। बाद में वो घर सड़ गया। सड़ गया से मतलब क्या है कि पुराना हो गया, कोई उसका ध्यान नहीं रख पाया बाद में, और उसको पूरा पुल डाउन कर दिया गया। मतलब पुल डाउन करना था, उसको पूरा तोड़ दिया था समझो। कैसे थोड़ा सा बताऊंगा मैं, देखो। And all its ornaments stripped and carried to the owner's house where they were set up. अब देखो आपने देखा होगा बहुत लोगों को क्या लगाव होता है चीज़ों से कि हमने यार खर्चा किया तो हमें ना इसको पूरा लेके ही जाएंगे। तो वो जो बंदा है ना जिसका नया घर था, अब वो नए घर में इसने क्या किया, पुराना सामान निकाला, ओल्ड ऑर्नामेंट्स, और नए घर में ले जाने का प्लान कर लिया। तो अब इस चक्कर में किया क्या उसने कि वो लेके तो चला गया आराम से और वहां पे सेट भी कर दिया, पर हुआ क्या, and looked as awkward as if someone were to carry the old tomb, ये टुम होता है ठीक है, टॉम नहीं होता, old tombs they had lately at the abbey and stick them in lady lady C's tawdry gilt drawing room. अब हुआ क्या, वो बेवकूफ़ी हो गई बहुत बड़ी। जब वो पुराने सामान को, ओल्ड ऑर्नामेंट्स को लेके गया, ऑर्नामेंट्स यहाँ पे जेवर नहीं है, मतलब जो डेकोरेशन का सामान होता है, और उसको नए लेडी सी, लेडी लेडी सी ये मालकिन है, मकान मालकिन नए घर की, उसके जब लगाया गया ना ड्राइंग रूम में, ये टॉडी गिल्ट मतलब है जो उसमें सॉफ्ट पर्दा लगा हुआ हो, जैसे आपने आजकल देखा होगा, आ, क्या बोलते हैं उसको, वॉल वॉल कवर्स होते हैं आजकल, दीवारों पे चिपके जाते हैं वॉल कवर वगैरह। तो ऐसे ड्राइंग रूम में जब पुराना वो लगाया गया तो ऐसे लग रहा था कि एबे मतलब कब्रिस्तान है, कब्रिस्तान का नाम है, कब्रिस्तान से कब्र को उठा के लगा दिया गया हो। अब आप खुद सोचो ना यार, आपका ड्राइंग रूम नया है जहाँ पे एलईडी लगी हुई है, एलईडी के बगल में आप एंटीक रख दो, कैसे सूट करेगा? या तो पूरी एंटीक थीम हो या फिर पूरा मॉडर्न हो, मिक्सअप थोड़ा चलेगा कि वो आ, कांच का ग्लास है पर आपका तांबे का वो है, आ, जिस जग है, तांबे का जब कांच का ग्लास कैसे जमेगा?
है ना। तो यहीं पर ये हुआ, ये पुराना सामान लेके गए और नए ड्राइंग रूम में रखा तो बहुत भद्दा लग रहा था, वो सब कैंसिल करना पड़ा। Here John smiled as much to say what that would be foolish indeed. तो जॉन हंस के कहता है सही में बेवकूफ़ी दी यार ये तो। <laughs> जॉन हंसता है। फिर दादी के बारे में और बताया जाता है। And then I told how when she came to die her funeral was attended by a concourse of all the poor and some of the gentry too. फिर मैंने उनको बताया कि जब तुम्हारी, तुम्हारी नहीं मतलब मेरी दादी, तुम्हारी परदादी की जब डेथ हुई तो गरीब अमीर सब लोगों ने उसको अटेंड किया था। Of the neighbourhood for, for many miles round, तो कई मीलों से गरीब अमीर हर तरीके के लोग वहां पे आए। To show their respect for her memory because she had been such a good and religious woman. बहुत ज़्यादा अच्छी थी, बहुत ज़्यादा रिलीजियस थी। So good indeed that she knew all the psaltery by heart, aye and a part of a great part of testament besides. तो वो इतनी रिलीजियस थी कि उसको ये सॉल्ट्री, सॉल्ट्री या साल्ट्री या प्रोनाउंसिएशन देख लेना, तो इसको ये सॉल्ट्री और टेस्टामेंट दोनों याद थी। ये वैसे, अ, सॉल्ट्री का मतलब होता है जिसमें स-, साम्स हो। साम क्या होता है, देखो एक पवित्र गीत होता है। आप अगर ट्वेल्थ mpboard में हो या फिर अगर mpboard में भी हो तो आपने एक पोएम का नाम सुना होगा अ साल्म ऑफ लाइफ, बहुत इंपॉर्टेंट पोएम है, मैं उसकी एक्सप्लेनेशन भी आपको दूंगा आगे, आगे मीन्स किसी और वीडियो में। तो साल्म उसमें बहुत सारे होंगे, पवित्र गीतों का कलेक्शन होगा। जैसे आप मान लो किसी औरत को हिंदुस्तान में भजन याद हो, आप उससे कंपेयर कर सकते हो। And a great part of testament, testament Bible का एक पार्ट होता है। जैसे हमारे लिए रामायण, रामचरितमानस का एक पार्ट है सुंदरकांड, तो अगर किसी को सुंदरकांड याद हो तो हम कह सकते हैं कि बहुत पूजा करने वाली औरत है ये। वैसे अगर वहां पे किसी को टेस्टामेंट याद है तो आप कह सकते हो बहुत धार्मिक महिला है। तो काफी धार्मिक महिला है, इनको टेस्टामेंट भी याद है और सॉल्ट्री भी याद है। Here little Alice spread her hands. अब ये सब सुन के उसने अपने हाथ फैला लिए, मतलब एकदम एक्साइटमेंट। बच्चे हैं तो ऑफकोर्स जो बच्चे हैं वो तो जेस्चर बनाते रहते हैं, आपको दिखाते हैं कि हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं, क्योंकि बच्चे तो एनर्जेटिक भी होते हैं काफी, सुनते हैं आपको बहुत ध्यान से। तो उसने अपने हाथ फैला लिए इतनी हैरानी में। Then I told what a tall, upright, graceful person their great grandmother Field once was, and how in her youth she was esteemed the best dancer. तो बताया कि आपकी जो ग्रैंड मदर थी, मतलब परदादी जो थी, मेरी दादी, वो बहुत लंबी थी, बहुत लंबी मतलब ऐसा भी नहीं कि अमिताभ बच्चन जैसी, काफी अच्छी हाइट थी, अपराइट थी, मतलब उनका फिजिक बहुत अच्छा था, एकदम स्ट्रेट वाली, झुकी झुकी नहीं थी, बहुत अच्छी थी, ब्यूटीफुल थी। और खासकर जब वो जवान थी ना तो उनको कहा जाता था बेस्ट डांसर। अब ये शब्द सुनते ही देखो क्या हुआ। Here Alice little right foot played an involuntary movement till upon my looking grave. अब अचानक से ना उसने पैर हिला दिया एलिस ने सुन के, बेस्ट डांसर। तो फिर मैं थोड़ा सी, मैं मतलब कौन, मैं मतलब Charles Lamb, तो मैं थोड़ा सा सीरियस हो गया, मैंने उसको देखा। इट डिजिस्ट, उसका इसका मतलब क्या था पैर हिलाने का, कि बेस्ट डांसर मत बोलो यार, डांस तो मैं भी कर सकती हूँ, बेस्ट मत बोलो। तो ये इसके प्रति you can say विद्रोह दिखाया एलिस ने। I was saying in the country Um, till a cruel disease called a cancer came and bowed her down with pain, but it could not, could never bound her, bend her good spirits or make them stoop, but they were still upright because she was so good and religious. तो बाद में इसको कैंसर हो गया, मतलब अब जवानी में नहीं, थोड़ा एज होती गई, तो इनको जब कैंसर हो गया ना, तो कैंसर से इनकी बॉडी तो झुक गई, बॉडी झुकने का मतलब ये वीक हो गई, ये वीक हो गई, लेकिन इनकी स्पिरिट्स, इनका उत्साह, इनकी अच्छाई कभी झुक नहीं पाई। क्यों? क्योंकि ये बहुत नेक थी और धार्मिक थी। जो व्यक्ति धार्मिक होगा, नेक होगा, उसके आप शरीर को चोट पहुँचा सकते हो, उसको आप कमजोर कर सकते हो, लेकिन कभी उसके आत्मविश्वास को, उसकी अच्छाई को, उसके जोश को आप तोड़ नहीं सकते, लाइक महात्मा गांधी के केस में हुआ था। क्योंकि एक अच्छा और धार्मिक इंसान शारीरिक नहीं आत्मिक बल रखता है। अब आप सोच रहे हो कि हॉरर फोटो क्या को लगा दी सर ने, तो अब देखो मैं आगे आपको बताऊँगा ये हॉरर फोटो क्यों है, बहुत अच्छी है वैसे। आपको शायद याद होगा मैंने अभी अभी आपको बताया था दो बच्चों वाली बात, दो बच्चों की डेथ ना, यहाँ आपको समझ में आएगा देखो कैसे वो यहाँ की बात हो रही है दो बच्चों की। Then I told how she used to sleep by herself. देखो बाय हर सेल्फ का मतलब होता है अकेले। आप बोलो कि मैं कुछ काम अकेले करता हूँ तो I do this by myself, वो अकेले करता है तो by his self, sorry himself, himself करती है तो हर सेल्फ, याद रखना ये। Then I told how she was used to sleep by herself in a lone chamber of the great house, and how she believed that an apparition of two infants was to be seen at midnight gliding up and down the staircase near where she slept. अब क्या होता था, दादी सोती थी अकेले एक चैम्बर में। चैम्बर का मतलब वो गटर नहीं, चैम्बर का मतलब कमरा छोटा सा। तो वो ऐसा मानती थी कि उनके बगल में स्टेयरकेस थे, जीने थे, और रात को कुछ दो बच्चों की आत्मा, अपार्टिशन मतलब आत्मा ऐसे यहाँ से नीचे उतरती है, चढ़ती है, उतरती है, चढ़ती है, पर दादी को डर नहीं लगता। अब याद है दो बच्चों का मतलब क्या हुआ कि वो जो दो बच्चों की कहानी है ना कि दो बच्चों को मारा गया था, तो इस घर में वो आत्मा भटकती है दादी के अकॉर्डिंग, पर वो चोट नहीं पहुंचाएगी क्योंकि देखो कहानी से आपको समझ में आ गया होगा बच्चे कितने मासूम थे, उनका चाचा बुरा था जिसने उनको मारने की कोशिश की थी। तो but she said those innocents would, um, her no, would do her no harm, तो बच्चे उसको कोई चोट नहीं पहुंचाएँगे। And how frightened I used to be, पर मैं कितना डरता था यार, मासूम बच्चा डरेगा ऑफकोर्स ये भूत की कहानी सुन के, किसको मजा आएगा। और एक बच्चा जो धार्मिक नहीं है और मासूम है उसको कहाँ समझ में आता है कि अच्छा बुरा क्या हो, तो भूत के नाम से वैसे ही डर लगता है, भूत चाहे बच्चे का हो चाहे बड़े का हो। सो, मुझे बहुत डर लगता था, मुझे मतलब चार्ल्स को। Though in those days I had my maid to sleep with me because I was never half so good और religious as she, yet I never saw the infants. तो मुझे बहुत डर लगता था, तो मैं एक नौकरानी, नौकरानी कह सकते हो, बाई कह सकते हो, तो मेरे पास हमेशा एक बाई होती थी मेरा ध्यान रखने के लिए, क्योंकि मैं दादी के कंपैरेटिवली आधा भी अच्छा नहीं था, आधा भी रिलीजियस नहीं था, मैं तो बहुत अलग टाइप का था, मुझे अच्छी नेकी नहीं होती थी कि मैं डरूँगा नहीं भूत से। हालाँकि मैंने कभी उन बच्चों को नहीं देखा। Here John explained all his expanded all his eyebrows and tried to look courageous.
अब इस बात को सुनते ही जॉन ने अपनी आईब्रो को फैला लिया। क्यों? वो ये दिखाना चाहता था कि मैं कितना करेजियस हूँ, मैं कितना ब्रेव हूँ, मैं नहीं डरता किसी से भी। अब देखो कैसे अपना समय बिताते थे Charles Lamb. Then I told her how good she was to all her grandchildren and having us to great house in the holidays. अब मैंने उनको बताया कि वो जो दादी थी उसको कितना अच्छा फील होता था जब वो बच्चे उनके पास आते थे और खासकर हॉलीडेज बिताते थे। Where I in particular use to spend my hours by myself. ये बाय माई सेल्फ आपको याद होगा, अकेले। तो मैं जो था Charles Lamb, मैं अकेले में समय ज़्यादा बिताता था। अब देखो ये राइटर होने का है, जो भी राइटर होते हैं, बुद्धिजीवी होते हैं ना, वो काफ़ी वक्त अकेले बिताना पसंद करते हैं। तो Charles Lamb बचपन से ऐसा करते थे। और एक तो अकेलापन था अंदर, एक तो सोलिट्यूड चाहिए होता था कि अकेले बैठूं। In gazing upon the busts of, ये बसेस में क्यों बोल रहा हूँ ये मैं आगे आपको कभी किसी वीडियो में बताऊंगा कि एस टी एस को हम सी आई जेड बोलते हैं, अच्छे से बताया जाएगा आपको। अभी याद रखना बसेस बोलते हैं इसको, ठीक है। तो मैं ये बसेस देखा करता था ट्वेल्व कीजर्स के। इट केजर क्या होता है देखो, बारह केजर मतलब मैंने ये एक पीढ़ी दर पीढ़ी क्या है, एक राजा की हायरार्की है। मतलब रोम में बारह राजा थे जिनका नाम था Caesar, first Caesar, second Caesar, third Caesar, ऐसे करके बारह कीजर थे। इसको बोलते हैं बस्ट, प्लूरल होता है बसेस। बस्ट का मतलब होता है एक ऐसा स्टैचू जहां पे आपको छाती दिखे, छाती होती है बेसिकली बस्ट, और चेहरा दिखे। तो इस पूरी मूर्ति का भी नाम बस्ट होता है, जहां पे आपको इतनी इतनी मूर्ति आपने देखी होगी आपके शहर में भी, जहां पे ये पासपोर्ट साइज जैसा बंदा दिखता है आपको। तो ऐसे बारह ये मूर्तियां थी राजाओं की। जैसे हिंदुस्तान में होता है ना कि हम कहते हैं बाबर, बाबर का बेटा हुमायूं, उसका बेटा अकबर, पीढ़ी दर पीढ़ी हम छह राजाओं का नाम रखते हैं। ऐसे वहां पे बारह राजाओं का नाम था रोम में। तो ऐसे मैं देखता था बस्ट को इनकी कि ओल्ड मार्बल हेड से, मार्बल के बने हुए हेड को, और ऐसे लगता था कि मान लो ये जीवित हो जाएंगे, या तो ये जीवित होंगे या फिर एक दिन मैं इनकी तरह बन जाऊंगा। आप, आप इस लाइन से आप समझ सकते हो बंदे के अंदर कितना अकेलापन है और मौत के कितना करीब है ये। कहता है और I too be turn into marble with them. तो बचपन में ही व्यक्ति उन मूर्तियों को देख के, उन राजाओं की मूर्ति को देख के जो बहुत पहले मर चुकी हैं, तो उन मूर्तियों को देख के ये सोचो, इमेजिन क्या कर रहा है कि या तो ये मूर्तियां जीवित हो जाएंगी, इतनी अच्छी लग रही है, या एक दिन मैं इन मूर्ति की तरह मर जाऊंगा और मूर्ति बन जाऊंगा। और क्या करते थे ये देखो, how I never could be tired with roaming about that huge mansion. इतना बड़ा मैंशन था कि मैं थकता ही नहीं था घूमने में, भटकता रहता था उधर उधर। With its vast empty rooms, with their worn out hangings, fluttering tapestry and carved oaken panels, with the gliding almost rubbed out sometimes in the spacious old fashioned gardens. तो इतना बड़ा घर था, इसमें बड़े बड़े कमरे थे। वॉर्न आउट हैंगिंग मतलब क्या, जो जो डेकोरेशन का सामान है वो उतर चुका था, क्योंकि अब देखो मालिक वहां रहेगा नहीं तो मालिक क्यों खर्चा करेगा उस पर, तो और रेनोवेशन तो हो नहीं पाएगा, दादी कितना ध्यान रख देगी, सफाई वफाई कर सकती है ना। अब इतने बड़े घर में एक एक कमरे के अगर कुछ उतर रहा है पर्दा या उखाड़ा गया है तो आप क्या कर सकते हो, फर्नीचर का भी आप क्या कर सकते हो।
तो वहाँ पे जो पैनल है वो ओक, ओक मतलब ओक एक एक तरह की लकड़ी होती है, जैसे वुडन फर्नीचर अपने भी घर पे होता है लोगों के। तो उसका जो फर्नीचर है वो थोड़ा सा उखड़ रहा था, तो जो पर्दे थे वो झूल रहे होते थे उखड़ के, और ऐसा फर्नीचर जो रब्ड आउट हो गया, घिस गया है। तो वहाँ पे मैं ऐसे घूमा करता था। ओल्ड फैशन गार्डन था, वहाँ बहुत सारे ओल्ड फैशन गार्डन, मतलब बड़े बड़े गार्डन वहाँ पे थे, उधर मैं आराम से घूमा करता था। Which I had almost to myself, अकेला, जहाँ पे मैं अकेला था। इतना बड़ा गार्डन है तो आराम से दूर हो सकते हो। अब छोटा गार्डन हो तो आपके भाई बहन आपको परेशान करेंगे, बड़े हो या छोटे। यहाँ तो क्या है, इतना बड़ा गार्डन है, भाई बहन कहीं और खेल रहे हैं, अपन कहीं और चले गए। When now and then a solitary gardening man would cross me, and how the nectarines peaches hung upon the walls without my ever offering to pluck them because they were for, forbidden fruit. अब इस लाइन को ध्यान से समझना। ये जो गार्डनर है ना ऊपर जिसके बारे में बात हुई है, ये गार्डनर अकेला है। सॉलिटरी मतलब इसको अकेलापन फील होता है, क्योंकि देखो वैसे तो यार कोई होता नहीं है यहाँ पे, दादी होती है अकेली, तो इसके साथ में कोई होता नहीं है, तो गार्डनर को बहुत अकेला फील होता है। तो जब ये लोग जाते हैं ना वेकेशन मनाने, तो गार्डनर को चिढ़ लगती है, उसको लगता है यहाँ मेरे को कोई डिस्टर्ब ना करे, और गार्डनर ने ही मना करके रखा है कि आप कोई भी फल फूल नहीं तोड़ पाओगे। तो ये सब फॉरबिडन फ्रूट का मतलब ये है कि जो ऑदर है वो कोई भी फ्रूट नहीं तोड़ सकता। पर इनको मजा किसमें आता था देखो, unless, unless now and then became I had more pleasure in strolling about among the old melancholy looking yew trees or the firs and picking up the berries and the fir apples. तो मैं कहाँ मजे लेता था, जैसे मैं यू ट्री देख लूँ, यू ट्री मतलब होता है, यू एक तरह का ट्री होता है, जैसे हिंदुस्तान में पीपल नीम अशोक चलते हैं, तो ये सब पेड़ों के नाम बताए गए। यू ट्री थे, फर के ट्री थे। मैं बेरी को उठा सकता था, पिकअप है, देखा, प्लक नहीं है, पिकअप है, गिर गई बेरी तो मैं उसको उठा सकता हूँ, फर एप्पल अगर गिर गए तो मैं उसको उठा सकता हूँ। Which were good for nothing, अब ऑफकोर्स खराब ही होंगे गिरने के बाद, तो यार क्या मजा आएगा उसमें। But to look at और lying upon the fresh grass with all fine garden smells around me और बास्किंग इन द ऑरेंजरी। तो होता क्या था, मैं फ्रेश ग्रास पे आराम से लेटता था, मैं गार्डन की स्मेल लेता था, बहुत मजा आता था। ऑरेंजरी, ऑरेंजरी क्या होता है देखो, एक ऐसा बाग होता है ऑरेंज का जहाँ पे दीवारें हो, दीवारें होंगी और ऊपर से धूप आती रहेगी, थोड़ा कवर्ड है मतलब ये, जहाँ पे ऑरेंज के पेड़ लगे हुए होते हैं, तो वहां पे आराम से धूप आती है, धूप सेकता था मैं। Till I could almost fancy myself ripening too, मतलब इतना मैं धूप सेकता था, ऐसा लगता था कि एप्पल के साथ साथ ऑरेंज के साथ साथ मैं खुद पक रहा हूँ धूप में, इतना मैं आनंद लेता था। Along with the oranges and the lime in that grateful warmth, तो वो जो गर्मी है उस गर्मी में, आ, इन फलों के साथ साथ मैं खुद पक जाता था। और इन वॉचिंग द, अब यहाँ पे ध्यान से देखना, बहुत मजा आएगा, आंसर आएगा इसका। और in watching the dace that darted to and fro in the fish pond, फिर मैं डेज को देखता था। डेज एक तरह की मछली है जो फिश पॉन्ड में टू एंड फ्रो जाती है। टू एंड फ्रो अगर आप फिजिक्स के स्टूडेंट हो तो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। जैसे ये देखो फिश पॉन्ड की मैंने इमेज लगाई है, ये मान लो मछली है डेज, तो अगर ये जाती है यहाँ पे, फिर वापस आती है, जाती है, वापस आती है, जैसे पेंडुलम का मोशन होता है ना, पेंडुलम का, इसको बोलते हैं टू एंड फ्रो मोशन, ठीक है। तो ये फिश ऐसे जाती है, आती है, जाती है, आती है, जाती है, आती है, इसको बोलते हैं टू एंड फ्रो करना। तो डेज क्या करती है, टू एंड फ्रो करती है। And at the bottom of the garden with hair And there a great sulk pike hanging midway down the water in the silent state. और बीच में, गार्डन के बीच में ही जो पानी है वहां पे सल्क मतलब मुंह फुलाई हुई एक पाइक है जो ऐसे जाती है फिर आती है। पर इसका बहुत अलग तरीका है, ये बहुत बात नहीं करती, ज्यादा मूवमेंट भी नहीं करती, बहुत धीरे चल रही होती है, इसलिए इसको मुफट कहा गया है। अब देखो असली में तो यार पता नहीं होता अपन को मछली का नेचर क्या है, पर इतने दिन आप अगर रहोगे एक जगह पे, वहां पे आप रोज देखोगे मछलियों को, तो आप ऐसे अजम्पशन तो लगा सकते हो ना कि ये वाली मछली है डेज जो मस्ती से घूमती है, बात करती है, और ये है जो अकेले अकेले जाती है और आती है साइलेंट स्टेट में। As if it mocked at their impertinent friskings, मतलब ऐसा लगता है कि जो शांत वाली मछली है जो सेंटर में चल रही है, ये बाकी की मछलियां जो ऐसे चल रही है बार बार, इन पे मान लो हंसती हो कि बेवकूफ है ये, कितनी जल्दी जल्दी चलती रहती है, कुछ काम ही नहीं है। जैसे होता है ना बहुत लोग जो शांत रहते हैं वो ज्यादा बोलने वालों पे हंसते हैं, तो इस तरीके से ये मछली के रूप में देखा गया है। I had more pleasure in these busy idle diversions than in all the sweet flowers of peaches, flavours of peaches, nectarines, oranges and such like common baits of children. तो मैं, मैं आनंद कहाँ लेता था, मुझे ज्यादा आनंद इनको देखने में आता था बजाय इन सब खुशबुओं के। मतलब खुशबू वगैरह का आनंद तो मैं लेता था, लेकिन फलों से ज्यादा खुश, मजे, खुशबू से ज्यादा मजे मुझे आते थे इनको देखने में। यहाँ भी अकेलापन देख सकते हो, मतलब ये वैसा व्यक्ति है जिसको अपने भाई बहन के साथ बैठ के खाने में मजा नहीं आ रहा, इसको मजा आ रहा अकेले बैठ के मछलियों को देखने में। कितना अकेलापन आप देख सकते हो इस व्यक्ति की जिंदगी में। आगे भाई के बारे में जानते हैं हम इनके, जो भाई की मैंने डेथ बताई थी आपको, उनके बारे में जानेंगे हम। Here John slyly deposited back, अब ये जॉन बच्चे का नाम है, ठीक है, ये जॉन लैम मतलब भाई नहीं है, ये जॉन लैम मतलब इमेजिन किया हुआ बच्चा। Here John slyly deposited back upon the plate a bunch of grapes which not unobserved by Alice he had meditated dividing with her and both seemed willing to re-, uh, sorry, relinquish them for the present as irrelevant. अब ये ध्यान से समझना, ठीक है, जो मैं आपको बता रहा हूँ ये चिल्ड्रन, अ, और ये गार्डन, जॉन लैम, दादी, ये सब कहानी के अंदर की कहानी है, ठीक है। और ये जो लाइन अभी अभी मैंने पढ़ी ये है पहली वाली कहानी, यानी जो बैठे हुए हैं Charles Lamb, उनके सामने दो बच्चे हैं जिसका नाम है जॉन एंड एलिस। उनमें से जैसे ये कहानी जब सुना रहे हैं तो जॉन पीछे जाता है और एक बंच ऑफ ग्रेप है ना रख देता है वापस, मतलब उठा के थोड़ा खाने लगता है अंगूर। जो उसकी बहन है एलिस, अब बहन है तो देखो ऐसी होती है, बहनों को बर्दाश्त नहीं होता कि भाई कुछ खा ले और मैं नहीं खाऊं, तो थोड़ा सा उनमें झगड़ा होता है। झगड़ा में तो वो एलिस देख नहीं पाती, तो फिर बाद में वो उसे डिवाइड कर देता है कि चल तू भी खा ले, भाई तो अच्छे ही होते हैं ना, चल तू भी खा ले। फिर दोनों ऐसे एप्पल उठा लेते हैं और फिर दोनों वापस कहानी में आ जाते हैं। तो अब आप भी आ जाओ वापस अंदर वाली कहानी में। तो फिर जो Charles Lamb है, then in Somewhat a more heightened tone I told how though their grandmother Field loved all her children, yet in a special manner she might be said to love the uncle John Lamb. ये लाम होगा, ठीक है, यहाँ पे। तो होता क्या है, वो कहते हैं कि थोड़ा जोर से बताते हैं, ठीक है, उसको एम्फेसाइज करने के लिए कि वैसे तो दादी के लिए सारे बच्चे बराबर थे, दादी या नानी, लेकिन एक जो हमारा जॉन लाम्ब था, मतलब मेरा जो बड़ा भाई था, अब ये जॉन लाम्ब भाई है और वो जॉन लाम्ब बच्चा है, ठीक है। तो ये जो मेरा जॉन लाम्ब था बड़ा भाई, देयर अंकल, बच्चों का जो अंकल थे, उसको वो बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, क्योंकि ये अलग ही था, ये लाडला था उनका। Because he was so handsome and spirited youth, एकदम हैंडसम स्पिरिटेड था, and a king to the rest of us, और हम सबके लिए एक राजा की भांति था वो, जैसे एक राजा होता है ना ध्यान रखने वाला, राजा की तरह था। And instead of moping about in solitary corners like some of us, he would mount the most mettlesome horse he could get. तो वो हमारी तरह नहीं करता था कि इधर उधर अकेला घूम रहा है। सम ऑफ अस मतलब समझ रहे हो आप, कुछ और भी लोग हैं इनकी तरह, Charles Lamb की तरह, जो अकेले रहते हैं, जो अकेलेपन का शिकार हैं, पर ये नहीं है जॉन लाम। ये क्या करता था, सबसे ज्यादा जो मेटलसम हॉर्स हो, सबसे ज्यादा जो कठिन हॉर्स हो, अड़ियल जो सबसे घोड़ा हो, उसके ऊपर बैठता है। But when but I am P no bigger than themselves, तो इनसे खतरनाक नहीं है, ठीक है, मतलब घोड़ा, लेकिन ऐसा भी नहीं कि इससे भी उद्यमी झेल ही नहीं पाए, ये झेल पाए, ऐसा सबसे कठिन घोड़ा ये चुनता था। And make it carry him half over the country in a morning. तो सुबह वो आधी कंट्री, कंट्री मतलब देश नहीं है यहाँ पे, कंट्री मतलब पूरा जो गाँव का एरिया है उनका, वो एरिया को पूरा आधा घूम लेता था। And join the hunters when there were any out, जब कोई भी शिकारी जाएगा तो उसको भी ज्वाइन कर लेता, चल मैं भी शिकार करने चलूंगा तेरे साथ। And yet he loved the old garden, old great house and gardens too. तो वो घर को भी प्यार करता था, घर का भी ध्यान रखता था, गार्डन का भी ध्यान रखता था, मतलब बहुत ही एक्टिव है। आप लोगों में भी अगर आप हो गए, आपका कोई भाई ऐसा एक्टिव होगा तो वो घर का भी ध्यान रखेगा, उसको आप कुछ भी काम बोलोगे वो काम कर देगा, वो बड़ों उसको तो सब लोग खुश रहते हैं, बड़े खुश रहते हैं, घर वाले भी खुश रहते हैं, घर की जो महिलाएं हैं, आपकी मॉम, आपकी चाची, आपकी दादी, वो भी खुश रहेंगी उससे। तो ये इस टाइप का ही एक्टिव बंदा था जॉन लाम, चार्ल्स ऐसे बिल्कुल नहीं थे। But had too much spirit to be always pent up with within their boundaries. तो ये इतनी स्पिरिट थी, इतनी एनर्जी थी कि बाउंड्रीज में बंद नहीं होता था, ये घूमेगा इधर उधर इधर उधर, कुछ ना कुछ करता ही रहेगा। But how their uncle grew up to a man's estate as brave as he was handsome, to the admiration of everybody, but of the great grandmother Field most specially. तो वो लाडला तो सबका था, पर दादी का स्पेशली वो लाडला था, बहुत प्यार करती थी दादी।
तो आगे देखते हैं। And how he used to carry me upon his back when I was a lame footed boy, for he was a good bit older than me. क्योंकि वो मुझसे काफ़ी बड़ा था इसलिए वो मुझे लेकर घूमता था अपनी पीठ पे जब मैं लेम फुटेड हो गया था। लेम फुटेड मतलब लंगड़ा, यानी एक समय आया था चार्ल्स के जीवन में जब वो लंगड़े हो गए थे। <coughs> Sorry. And many a mile when I could not walk pain, and how in after life he became lame footed too, and I did not always, I, I fear, make allowances enough for him when he was impatient and in pain, nor remember sufficiently how considerate he had been to me when I was lame-footed. तो मुझे याद भी नहीं है कि वो मेरी कितनी केयर करता था और मैं कितनी उसकी केयर करता था जब वो लेम फुटेड था या मैं लेम फुटेड था। मतलब एक दूसरे की केयर किया करते थे, मान जाया करते थे। अगर एक अड़ गया अपनी बात पे तो दूसरा मान जाएगा। And how when he died, though he had not been dead an hour, it seemed as if he had died a great while ago. Such a distance there, this, there is, um, bit what betwixt life and death. अब देखो ध्यान से इसको, वो कहते हैं कि जब उसकी डेथ हुई, though he had not been died dead an hour, ऐसा नहीं है कि वो एक घंटे पहले ही उसकी डेथ हुई हो, बल्कि उसकी डेथ तो पहले हो गई, लेकिन मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यार अभी तो डेथ हुई थी। मतलब मेरे दिल में जो दर्द है उसकी मौत का वो इतना ताज़ा है कि मैं नहीं मान सकता कि उसकी डेथ को बहुत टाइम हो गया। मुझे ऐसा लग रहा है कि यार अभी तो डेथ हुई थी, अभी तो वो मेरे साथ था और मुझसे अलग हुआ। मतलब वो दर्द बहुत ताज़ा है अलग होने का। सच अ डिस्टेंस, यही तो डिस्टेंस होता है जिंदगी और मौत का, कि मौत हो जाती है पर हम उसको कभी निकाल नहीं पाते। जो मर गया वो हमारी जिंदगी से कभी दूर नहीं हो पाता, हमें वो याद रहता है। And how I bore his death as I thought pretty well at first. तो पहले पता मुझे लगा कि मैं डेथ को बहुत झेल जाऊंगा उसकी, मतलब मुझे उसकी याद नहीं आएगी। शुरू में मुझे लगा बहुत ब्रेव हूँ, but afterwards it haunted and haunted me. बाद में मुझे बहुत दर्द होने लगा, बाद में मुझे बहुत परेशानी होने लगी। शुरू में मुझे लगा क्या फर्क पड़ना है यार डेथ से, सबको सबकी डेथ होनी है ना, इमोशनल नहीं हुआ था मैं। Though I didn't cry और take it to heart as some do. तो जैसे बहुत लोग होते हैं ना, रोते रहते हैं कि भाई की डेथ हो गई, बहन की डेथ हो गई, इसकी डेथ हो गई, उसकी डेथ हो गई, बहुत लोग वो ज़्यादा दुखी रहते हैं कि डेथ हो गई, डेथ हो गई, पर मैंने ऐसा स्टार्टिंग में नहीं किया था। And I think he would have done if he I had died. और मुझे ऐसा लगा था कि वो ऐसा करेगा, अगर मतलब Charles Lamb कहने कि अगर मैं मरा होता तो जॉन लाम ऐसे इग्नोर नहीं कर पाता, उसको बहुत तड़पन होती कि यार मेरा भाई मर गया, पर मुझे ऐसा कुछ नहीं हुआ था। शुरू में मैं बहुत झेल गया था। Yet I missed him all day long and knew not till then how much I had loved him. और तब तब मुझे समझ में आया, मतलब जब मैंने उसको मिस करना शुरू किया फिर मुझे समझ में आया मैं कितना प्यार करता हूँ अपने भाई से। पहले मुझे लगा ही नहीं था मिस करने से पहले। I missed his kindness, I missed his crossness, wished him to be alive again. मुझे उसकी नेकी, मुझे उसका चिढ़ना, मुझे उससे किए गए झगड़े, सब कुछ याद आते थे। ऐसा लगता था कि काश, काश वो फिर जिंदा हो जाए, काश मेरा भाई मुझे मिल जाए।
To be quarrelling, to be quarrelling with him, काश बस झगड़ा कर पाऊँ फिर से। For we quarrel sometime, of course यार भाइयों में झगड़े नहीं होंगे तो कैसे होंगे, भाई बहन झगड़े तो होने ही है। Rather than not to have again, and was as uneasy without him as he, their poor uncle, might have been when the doctor took off his limb. तो मुझे जितनी पीड़ा हो रही है ना उससे अलग होने की, वैसी पीड़ा शायद उसको तब हुई होगी जब उसका पैर काटा गया था। तो भाई लंगड़ा हो गया था, तो भाई की डेथ से पहले जब उसका पैर काटा गया था ना, तो शायद तब उसको इतनी ही पीड़ा हुई होगी अपने से बिछड़ने की, अपने बॉडी के पार्ट से बिछड़ने की, जितनी आज मुझे, मुझे यानी Charles Lamb को हो रही है जब इन बच्चों के बेचारे अंकल जॉन लाम्ब को उसके पैर से, पैर अलग होने से हुई होगी, इतनी मुझे हो रही है अपने भाई से अलग होने की। यानी एक अपने से बिछड़ने का गम आपके शरीर के एक अंग के अलग होने के बराबर होती है, वो पीड़ा उसके बराबर होती है। Here the children fell crying. अब बच्चे बहुत इमोशनल हो गए। मेरे ख्याल से अगर आप भी कहानी को अच्छे से सुन पा रहे हो तो आप भी इमोशनल पक्का हो गए होगे अभी तक तो। तो बच्चे इमोशनल हो गए काफी। And asked if their little mourning which they asked if their little mourning which they had on was not for Uncle John, and they looked up, prayed me to know not to go on about their uncle, but to tell them some stories about their pretty pretty dead mother. ध्यान से समझो, सुंदर मरी हुई माँ, इसका मतलब ये इमेजिन ये कर रहे हैं, आप देख रहे हो बदला कैसे ले रहा है आशिक। तो इमेजिनेशन में भी भैया अपनी ही बिलव्ड को मार दिया। तो Charles Lamb ने इमेजिन क्या किया, मेरे सामने दो बच्चे, दो बच्चों की माँ एन सिमोन्स जिससे असल में शादी हो नहीं पाई, और वो बंदी भी मर चुकी है। क्या बदला लिया है देखो, सात साल में नहीं मानी तो सपने में उसको मार दिया, तो अब सपने में तो मर चुकी है। तो अब ये इमेजिन कर रहे हैं कि मेरे बच्चे कह रहे हैं कि नहीं पापा प्लीज ये चाचा की कहानी मत सुनाओ यार, बहुत इमोशनल कर दिया आपने, अब हमें हमारी माँ की कहानी सुना दो आप। अब आप जानेंगे इस खूबसूरत सी औरत की कहानी। Then I told how seven long years, long year क्यों देखो आप, लॉन्ग ईयर का मतलब ये नहीं कि भाई तीन सौ पैंसठ की जगह चार सौ या साढ़े चार सौ दिन है ईयर में, टाइम तो उतना ही है, पर जब आप बेताब होते हो तो आपके लिए वक्त बहुत लंबा लंबा गुजरता है ना, एक एक पल आपको एक एक महीना लगता है। इसलिए कहा गया है कि मैंने बेताबी के साथ अपनी जिंदगी के सात साल बिताए, in hope sometimes, sometimes in despair, कभी मैं उम्मीद में था, कभी मैं निराशा में था। Yet persisting ever I courted the fair Alice W dash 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 N. ये सरनेम विजिबल नहीं है किसी भी ऐसे में, विजिबल नहीं है क्योंकि नाम वो है ना हाइड है। एलिस वेन क्यों है, तो असली में नाम एन सिमोन्स है, लेकिन कभी बदनाम नहीं करना चाहिए ना। अगर आप, जब ये Charles Lamb ने लिखा था तो अगर उसका पति देख लेता कि ये इसका आशिक है, नाम मैच कर रहा है, तो प्रॉब्लम आती, तो वो दूसरे का नाम यूज कर दें, ठीक है। तो ये इमेजिनरी नाम दिया गया है Alice W dash dash N, ये एन सिमोन्स के लिए नाम यूज किया गया है। तो वो कहते हैं कि मैंने सात साल बिताए, कभी मैं मायूस हो गया, कभी मुझे उम्मीद थी कि वो लड़की मान जाएगी, एन सिमोन्स जिससे मैं बहुत प्यार करता था। And as much as children could understand, I explain to them what kindness, difficulty and denial meant in maidens. तो जितना बच्चे समझ पाए उतना मैंने उनको समझाया है कि क्या, कि क्या नखरे होते हैं लड़की के। आपने बहुत सुना होगा कि लड़की की नाम ही हाँ होती है, वैसे डायलॉग्स।
तो ऐसे ही इनके भी डायलॉग थे Charles Lamb के, मेडन्स मतलब लड़की होता है कि लड़की जब मना कर रही है तो क्या पता वो सचमुच मना कर रही है। बहुत आप देखोगे केसेस आपके सामने भी हुए होंगे कि लड़की मना तो करती है पर इस तरीके से मना करती है कि पूरी तरीके से मना नहीं होता, तो लड़का उम्मीद में फिर भी रहता है। तो कभी वो एकदम उम्मीद में होगा, कभी वो एकदम मना करेगी, फिर उसको सामने से वो आज, जैसे आजकल व्हाट्सएप पे होता है, वो सामने से हाई भेजेगी तो वो बंदा उससे फिर बात करना चाहेगा, तो वो उलझा रहेगा। जैसे सात साल तक ये मना नहीं करा उसने उसको, मतलब you can say आप उसको अटकाती रही, झुलाती रही, तो सात साल तक ये उसके पीछे पीछे रहा। तब लेकिन बच्चा इतना नहीं समझ पाएगा, मासूम से बच्चे जितना समझ पाए, पर भाई राइटर को तो अपनी भड़ास निकालनी है, तो Charles Lamb ने तो अपनी पूरी भड़ास निकाल दी, उसको समझा दिया जो बुराइयां करनी थी बच्चों से, उनकी माँ की जितनी बुराइयां करनी थी वो कर दी। When suddenly turning to Alice, the soul of first Alice looked at her eyes with such a reality of representment that I became, that I became in doubt which of them stood before me. अब देखो इसके मन में जैसे इसने बोला ना, तो ख्याल किसके आ रहे हैं, अपने बिलव्ड की। तो उसको अचानक से देखा, मैंने इमेजिन की हुई बच्ची जो है एलिस, ये पूरी की पूरी अपनी माँ जैसी लग रही है। उसकी आंखों में देख के ऐसा लगता है कि मान लो माँ की आत्मा एलिस की आत्मा ही है, एलिस द मदर, इमेजिन क्या हुआ नाम है एलिस, ठीक है, असल में उसका नाम एन सिमोन्स है। तो वो जो एलिस द मदर है उसकी आत्मा का पुनर्जन्म ही उसकी बेटी के रूप में उसको दिख रहा है, यानी कंपेयर किया गया है कि वो एक जैसी दिखती है। तो मैं उसको देखता रहा। अब देखो लास्ट का है क्लाइमैक्स, ध्यान से सुनना। अब वो जो बच्चे हैं वो धीरे धीरे फेंट हो गए, मतलब मेरी नजरों से दूर होते गए, दूर होते गए, receding and still receding till nothing, धीरे धीरे मुझसे दूर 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 जीरो हो गए, मुझे मतलब गायब हो गए basically. At last but two mournful features seen in uttermost distance, जितना दूर हो सकता है उतना दूर मुझे धुंधले से वो बच्चे दिख रहे थे। With without speech strangely impresses upon me the effects of speech. तो बिना कुछ बोले ही समझो वो कुछ कह गए, समझ रहे हो, कुछ कहा नहीं लेकिन बिना कुछ बोले वो ये बात कह गए कि we are not of Alice, not of thee, ना हम एलिस के बच्चे हैं ना हम तुम्हारे बच्चे हैं, nor we are children at all, ना कि हम बच्चे हैं, न तुम्हारे ना एलाइस के न बच्चे, हम कुछ भी नहीं है। The children of Alice called Bartram father, क्योंकि असल में जो बच्चे हैं एलाइस के वो बार्टम को पिता बोलेंगे। बार्टम कौन? जिससे वास्तविकता में एलाइस, यहाँ पे एलाइस का मतलब कौन है? एन सिमोन्स, जिससे जॉन लाम, Charles Lamb प्यार करते हैं। तो वो लड़की के जो बच्चे हैं वो किसको पिता बोलेंगे? बार्टम को, क्योंकि असली पति कौन है? Bartram. We are nothing less than nothing and dreams, हम कुछ नहीं है, नथिंग से लेस देन नथिंग, मतलब नथिंग से कुछ नहीं, जीरो है, मतलब बेसिकली हम, हम आपके केवल ख्वाब हैं। नथिंग मतलब हो गया जीरो, हम जीरो तो नहीं है, जीरो से थोड़े से कम है, हम आपके ख्वाब हैं। We are only what might have been and must wait upon upon the tedious shores of Lethe. ये लीदी होता है, ठीक है, लीदी एक नदी का नाम है। Lethe millions of ages before we have existence under name. अब यहाँ आप ध्यान से समझना, ये होती है लेथी नदी, ठीक है।
अब जैसे हिंदुस्तान में हम, अ, हिंदू माइथोलॉजी में हमारी वैतरणी नदी है, तो डेथ के बाद हम इस वैतरणी नदी पे जाते हैं और इस नदी को पार करते हैं। ऐसे ग्रीक माइथोलॉजी में ये लेती नदी का मतलब होता है जहाँ पे आत्मा, ये देखो आप आत्मा, अगर आपको इमेज क्लियर दिख रही है, ये आत्माएं हैं ना, ये आत्माएं अपना शरीर धारण करती हैं। तो ये आत्माएं यहाँ पे इंतजार करती हैं कि कभी हमें जन्म मिलेगा और हम अपना शरीर धारण करके पृथ्वी पर जन्म लेंगे। तो वही ये कह रहे हैं कि कभी ये आत्माएं इंतजार कर रही थी कि ये जो Charles Lamb है इसकी एन सिमोन से शादी होगी और हम शरीर धारण करके इसके बच्चे बनेंगे, पर ये कभी हो ही नहीं पाया, यानी ये बच्चे वास्तविक नहीं है। एंड इमीडिएटली अवेकिंग, और अचानक से मेरी नींद खुल गई, यानी सपना टूटा। और वास्तविकता क्या थी? I found myself quietly seated upon in my bachelor arm chair. मैं आर्म चेयर मतलब ये होती है, ठीक है, जहाँ पे आपके पास बैक सपोर्ट हो, साइड में हाथ रखने को प्लेस हो, नीचे बैठने के लिए ये हो। तो ऐसी एक आर्म चेयर पे मैं आराम से सो रहा था। Where I had fallen asleep with the faithful Bridget under unchanged by my side. मेरे बगल में ब्रिजेट है, ये नाम चेंज किया गया, ठीक है, यहाँ पे मैरी के लिए ब्रिजेट बोला गया है। ये मैरी वो पागल बहन है, मैंने कहा ना नाम चेंज कर दिया जाता है ताकि किसी को बुरा ना लगे, तो बहन का है ये रेफरेंस। तो मेरी जो बहन है पागल, वो मेरे बगल में सो रही थी, और लेकिन जॉन लाम्ब यानी जिसको जेम्स एलिया भी बोला जाता है, वो हमेशा के लिए जा चुका था। यानी ये मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, ये क्या था, इमेजिनेशन का एक धागा था। उस इमेजिनेशन के धागे में वास्तविकता का धागा जो है वो जोड़ा गया है। इसको बोलते हैं बुनना। कभी आपने दादी को नानी को स्वेटर बुनते हुए देखा है? एक धागा लिया, एक और धागा लिया, फिर ये धागा गुत्ता गया, गुत्ता गया, गुत्था गया। ऐसे ही एक इमेजिनेशन है बच्चों की, और वास्तविकता उसमें क्या है, जो बिलव्ड है वो वास्तविकता है, दादी वास्तविकता है, भाई वास्तविकता है, पर बच्चों का वो अंगूर खाना इमेजिनेशन है। तो एक धागा इमेजिनेशन का, एक है वास्तविकता का। इसको ही बोलते हैं कि वीव फिक्शन अराउंड फैक्ट। ये क्वेश्चन आंसर्स में आपका क्वेश्चन भी आ सकता है 5 नंबर का, कि prove that Charles Lamb had woven fiction around fact. तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि फिक्शन क्या है, बच्चे हो गए फिक्शन, फैक्ट क्या हो गए, दादी, भाई और बिलव्ड। तो ये फिक्शन और फैक्ट को ही मिलाने को बोलते हैं वीव करना, उनको मिलाना। तो आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा, एक एक वर्ड क्लियर है। अभी भी अगर आपको डाउट है तो कमेंट बॉक्स में डालो, मैं कोशिश करूंगा आपको बताने की। अगर आपको ये पूरा का पूरा पीडीएफ चाहिए, यानी इसमें पूरे के पूरे जो अंडरलाइन वर्ड है ना वो मीनिंग चाहिए, तो हमारा टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लो, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो लाइक करें अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, शेयर करें अपने क्लासमेट्स के साथ, Curious फ्रेंड्स के साथ, एंड फाइनली।